आगरा की धरती पर पहली बार इक्कीस अक्टूबर को ऐतिहासिक कार्यक्रम होने जा रहा है, जिसमें हिंदू जागरण मंच द्वारा युवा मंथन दो हज़ार अठारह का आयोजन किया जाएगा। लगभग इक्कीस हज़ार युवा भाग लेंगे इस कार्यक्रम में और शहीदों को सम्मान देने का ये पूरा कार्यक्रम होगा। मेरे साथ में हिंदू जागरण मंच युवा वाहिनी के प्रदेश अध्यक्ष अमित चौधरी मौजूद हैं। जानेंगे किस तरह का कार्यक्रम होगा। अमित जी, क्या भूमिका तैयार की है कार्यक्रम की, किस तरह का कार्यक्रम होगा और कैसे पूरा मैनेज करेंगे इस कार्यक्रम?
इक्कीस अक्टूबर को पूरे ब्रज प्रांत से, सभी जिलों से, महानगरों से हमारे हिंदू राष्ट्र रक्षक हिंदू युवा वाहिनी के, अपने जागरण मंच के युवा वाहिनी के जो कार्यकर्ता हैं वो सभी लोग आएंगे और आगरा से भी दस हज़ार से ज़्यादा देशभक्त और कार्यकर्ता और नौजवान हमारे पदाधिकारी सब लोग रहेंगे। तो कुल मिला के इक्कीस हज़ार नौजवानों का कार्यक्रम उस दिन जी आई सी के मैदान में रखा है। गैर राजनीतिक कार्यक्रम है, कोई राजनीतिक व्यक्ति उस कार्यक्रम में नहीं रहेगा। तो पूरा इक्कीस हज़ार नौजवान उस दिन देश के वीर शहीदों के परिवारजनों को प्रशस्ति पत्र देके उनको शॉल उड़ाकर उनका सम्मान करने का कार्य करेगा और उनका एक साथ खड़ा होकर पुष्प अर्पित कर ऐसे शहीदों को नमन करने का, श्रद्धांजलि देने का कार्य करेगा। तो हिंदू जागरण मंच युवा वाहिनी का जो मूल उद्देश्य है उस कार्यक्रम का ये है कि समाज में और देश में देशभक्ति का भाव और वीर सैनिकों के प्रति सम्मान बढ़ सके, ऐसा भाव जगाने का काम हिंदू जागरण मंच करेगा।
क्या लगता है आपको कि इस तरह का भाव इस देश में है नहीं है, या इस तरह कुछ इस तरह के असामाजिक लोग हैं कि वो इस आ, इस इस तरह की जो भावना है उसको ठेस पहुंचाते हैं, इसलिए ये कार्यक्रम करने की ज़रूरत पड़ रही है?
ये कार्यक्रम इसलिए हम लोग कर रहे हैं, ये कहना तो उचित नहीं होगा कि ऐसा भाव नहीं है इस देश के अंदर। हिंदुस्तान के अंदर भाव तो बहुत है। टीवी पर देख के, सोशल मीडिया पर देख के हम देश के सैनिकों का बड़ा सम्मान करते हैं, हम देशभक्ति के गाने चलाते हैं और उन पर हम अच्छा अच्छा सोचते भी हैं। लेकिन ज़मीन पर जब जैसे देश के सैनिक जो शहीद हो गए, उनके परिवार वालों की हालत बहुत ख़राब है। कुछ परिवारों को पेट्रोल पंप अलॉट हुए, कुछ को नौकरियां अलॉट हुई, लेकिन आज तक तीस साल में, बीस साल में मिल नहीं पाई। जो हमारा सिस्टम है वो बहुत ख़राब है। तो ऐसी चिंता करने का काम हिंदू जागरण मंच ने करा और ये विषय हम ज़मीन पर प्रत्येक नागरिक का ये विषय बन सके। जैसा हम विदेशों में देखते हैं, जब सैनिक जाता है तो हजारों लोग तालियां बजाते रहते हैं, जब तक सैनिक चला नहीं जाता वो खड़े होकर उसको गार्ड ऑफ ऑनर देते हैं। हमारे देश में हम देखते हैं कि जब ट्रेन में एक सैनिक बाथरूम के सहारे सोता हुआ जा रहा है नीचे, तो कोई नागरिक यात्री अपनी सीट भी उसको देने के लिए सोचता नहीं है। ऐसा नहीं है कि देश में सेना के प्रति सम्मान नहीं है, कि देशभक्ति नहीं है, लेकिन वो भाव जागरूक हो सके, लोग चिंता कर सकें, वो विषय उनके मन में घर कर सके, ऐसा काम करने का काम हिंदू जागरण युवा वाहिनी करने जा रहा है।
लोकसभा दो हज़ार उन्नीस के चुनाव आने वाले हैं, कहीं ना कहीं इस कार्यक्रम को चुनाव से रिलेटेड माना जाए या फिर हिंदू जागरण मंच का एक भाव है कि बाकी लोगों को इस तरह का जागरूकता लोगों के अंदर आनी चाहिए देश में?
हिंदू जागरण मंच युवा वाहिनी का जो इक्कीस
ये सवाल इसलिए मैंने किया गया क्योंकि अक्सर करके देखा गया है कि लोग अपने राजनीतिक महत्वाकांक्षाओं को लेकर ज़्यादा आगे बढ़ते हैं, तो इसको क्या माना जाए?
हिंदू जागरण मंच युवा वाहिनी का जो कार्यक्रम है वो बिल्कुल गैर राजनीतिक कार्यक्रम है और चुनाव दो हज़ार उन्नीस से क्या आने वाले किसी भी चुनाव से चुनाव से उसका कोई संबंध नहीं है। तो जब हम इस कार्यक्रम को जब कर रहे हैं तो ये भाव हमारे मन में बैठे बैठे ये विचार आया सभी लोगों के मन में कि देश की जो सेना सरहद पर खड़े होकर हमारी रक्षा करती है, वो जो शहीद हो जाते हैं, उस समय तो बहुत चर्चा होती है मीडिया में, आम लोगों में, लेकिन उसके बाद उनके परिवारों की कोई सुख दुख लेने नहीं जाता। तो ये भाव पूरे प्रत्येक नागरिक, प्रत्येक नौजवान के मन में घर कर सके, देश के प्रति देशभक्ति का भाव सड़कों पर आ सके, ऐसा काम करने का हम काम कर रहे हैं। और देश में जो आंतरिक सुरक्षा, जैसे कि जे एन यू में आपने देखा, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में आपने देखा, जे एन यू में कन्हैया कुमार ने कहा कि भारत तेरे टुकड़े होंगे, उमर खालिद ने कहा, तो वो लोग दो दो महीने में छूट कर आ गए। ऐसा कोई संविधान में कड़ा कानून नहीं है जो देश के खिलाफ बात करने वाले को सख्त से सख्त सजा दे सके। अभी जो वानी जो आतंकवादी बना, पी एच डी स्कॉलर था अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से, उसका जब एनकाउंटर कर दिया भारतीय सेना ने कुछ दिन पूर्व, तो अब उसके जनाजे में नमाज पढ़ी गई, उसको श्रद्धांजलि दी गई अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में, उन्होंने अपनी डिग्रियां लौटाने की धमकियां तक दे दी। तो ऐसा कोई सख्त कानून नहीं है इस देश में जो देश के विरोधी गतिविधियों में संलिप्त रहने वाले लोगों के खिलाफ बन सके। तो ऐसा भाव जगाने का काम, आंतरिक सुरक्षा पर मंथन करने का काम हम लोग कर रहे हैं, उनको विचारों से अपने समर्थन में लाने का काम कर रहे हैं। जो लोग देश के खिलाफ बात करते हैं, देश के गद्दार हैं, उनको अपने समर्थन में उनको समझाने का प्रयास हिंदू जागरण मंच इस कार्यक्रम के माध्यम से करने जा रहा है।
कार्यक्रम बहुत बड़ा होगा, इक्कीस हज़ार युवा होंगे, इक्कीस आप लेकर चल रहे हैं, शायद बाहर से और भी आ सकते हैं। कैसे इतने बड़े कार्यक्रम को मैनेज कर पाएंगे और कैसे आ, एक व्यवस्था है पूरे खाने पीने की, वो किस तरह की रखेंगे?
पूरे कार्यक्रम का जो हमने संगठन की दृष्टि से सुरेंद्र सिंह भवौर जी को कार्यक्रम का संयोजक बनाया है, और जैसे वाहनों की व्यवस्था है तो डी एम साहब से परमिशन ली गई है, तो एस पी ट्रैफिक को भी हमारी अनुमति पहुंची है, तो पूरा प्रशासन उसके सहयोग में लगा रहेगा। और अलग अलग व्यवस्थाओं की व्यवस्था प्रमुख बनाए गए हैं, उन व्यवस्थाओं में समन्वय बना रहे, उनके उनके मीडिएट मीडिएशन जो उनका रहे वो बना रहे, तो समन्वय प्रमुख भी बनाए गए हैं। तो ऐसे करके प्रत्येक स्वयंसेवक ने अपनी जिम्मेदारी संभाली है, तो वह व्यवस्थाएं पूरी बांट दी गई हैं, पूरा सुनियोजित कार्यक्रम है, प्री प्लान्ड है पूरा कार्यक्रम, तो उसकी व्यवस्थाएं खराब होने का मतलब ही नहीं उठता। और पूरे पंडाल में जब तक हमारा कार्यक्रम होता रहेगा, सम्मेलन होता रहेगा, तो एक तरफ भारत माता का भंडारा भी चलता रहेगा, और वो भंडारा करीब तीस हज़ार युवाओं का भंडारा हमने नागरिकों के लिए भंडारा रखा है, और वो उसमें कम से कम तीस हज़ार पानी की बोतलों की व्यवस्था भी है। एक तरफ शिविर में चिकित्सा का शिविर भी लगाया है, तो वहाँ पर डॉक्टर भी उपलब्ध रहेंगे, दवाइयाँ भी रहेंगी। तो पूरा कार्यक्रम प्री प्लान्ड है और पूरा कार्यक्रम व्यवस्थित है, तो व्यवस्थाएं खराब तो वहाँ होनी ही नहीं है।
क्या लगता है कि शहीदों को कहीं ना कहीं, शहीदों के परिवारों को एक ऊर्जा मिलेगी आपके कार्यक्रम से कि आज उनको एक ऐसे मंच से सम्मान मिल रहा है कि जहां वो उम्मीद भी नहीं कर सकते थे। तमाम उनकी जो ज़रूरतें हैं वो पूरी करने वाला आज उनके बीच में नहीं है।
तो एक एनर्जी यहाँ से मिलेगी।
हाँ, हम लोग उनको एनर्जी देने का काम तो करेंगे ही, लेकिन उनको सम्मान भी देंगे। लेकिन जो वास्तविकता है कि उनको दो क्षण का हम लाभ दे सकते हैं, उस दो क्षण के लाभ के बाद जो उनका जो भी पुत्र था जो शहीद हो गया सेना सेना के लिए, अपने देश के लिए वहाँ पर लड़ते लड़ते, तो वो क्षति तो हम पूर्ति उनकी पूरी नहीं कर सकते। लेकिन उनके साथ इक्कीस हजार नौजवान उस दिन खड़ा होकर उनको ये एहसास दिलाने का काम करेगा कि आपने एक पुत्र खोया है देश की शहादत में, आज आपके इक्कीस हजार पुत्र आपके साथ खड़े हैं। और हिंदू जागरण मंच युवा वाहिनी मंच से ऐसा संकल्प उनको दोहराएगा सभी नौजवानों के साथ कि जब किसी शहीद के परिजन को जो मुसीबत में हो वो हिंदू जागरण मंच युवा वाहिनी से संपर्क करे, हिंदू जागरण मंच से संपर्क करे, तो पूरे संगठन के पदाधिकारी हजारों लोग उनके समर्थन में खड़े होकर आंदोलन करेंगे, ज्ञापन देंगे और उनके समर्थन में उग्र आंदोलन भी करना पड़े, उनके लिए हमें किसी भी चीज़ की व्यवस्था करनी पड़े, वो व्यवस्था करने के लिए हम तैयार रहेंगे। तो हिंदू जागरण मंच को देखकर ये भाव पूरे समाज में जगह, ये भाव पूरे देश का बने, ऐसा कार्यक्रम करने का उद्देश्य हम लोगों का है।
शुक्रिया अर्थ न्यूज़ से चर्चा करने के लिए।
धन्यवाद।
तो आप थे मेरे साथ में अमित चौधरी, जो हिंदू जागरण मंच युवा वाहिनी के प्रदेश अध्यक्ष हैं। आपने जो शहीदों का सम्मान होने जा रहा है इक्कीस अक्टूबर को, पूरे कार्यक्रम की जानकारी दी और खुले तौर पर कहा भी है कि शहीद परिजनों को कोई भी ज़रूरत होगी तो हिंदू जागरण मंच हमेशा उनके सुख दुख में खड़ा रहेगा। उम्मीद यही करते हैं जिस सकारात्मक सोच के साथ आप बढ़ रहे हैं आगे, उसमें कहीं ना कहीं सफलता हासिल करेंगे। कैमरे के पीछे आर्यन baghel, मैं kartar Singh Baghel, Arth News.